नमस्कार दर्शकों, Sahoo techno guide में आपका स्वागत है। आज का ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, जैसे आप एक लैपटॉप खरीदने जा रहे हैं और आपका बजट 25 से 30 हजार तक है, तो आप एक परफेक्ट लैपटॉप कैसे खरीद पाएंगे। तो मैं ये वीडियो में आपको कुछ टिप्स भी दिया हूँ और 3-4 लैपटॉप का सजेस्ट भी किया हूँ, उससे आप चूज कीजिए आपके लिए कौन सा लैपटॉप अच्छा रहेगा। जैसे और एक चीज है जो कि मैं पहले आपको बता देता हूँ, जैसे आप एक लैपटॉप खरीदने जा रहे हैं और आप स्पेसिफिक कुछ बजट रखे हैं, तो आज के टाइम में अगर आप एक स्लिम लैपटॉप चूज कर रहे हैं तो आपका प्राइस रेंज डेफिनेटली हाई रहेगा। अगर आप एक हाई कॉन्फ़िगरेशन का रैम प्रोसेसर भी ले रहे हैं तो भी आपका प्राइस रेंज ज्यादा रहेगा। अगर आप लेटेस्ट वाला प्रोसेसर लेते हैं या हाई रैम लेते हैं तो भी आपका प्राइस ज्यादा रहेगा। अगर आप कुछ स्पेसिफिक लो बजट रखें, मीडियम बजट रखें तो आपको बहुत सारे चीज में कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं डिटेल्स पे।
आप जैसे हमारा कोई भी वीडियो वॉच कर रहे हैं तो यहाँ पे एक सब्सक्राइब बटन आता है, तो आप यहाँ पे सब्सक्राइब बटन में क्लिक कीजिए और इसको सब्सक्राइब कर दीजिए।
अभी हमारा जितना भी पॉपुलर ब्रांड है लैपटॉप का, जैसे Lenovo हुआ, HP हुआ और Dell हुआ, ये तीनों ब्रांड में हमको 25 से 30 हज़ार के अंदर कौन सा लैपटॉप अच्छा है वो देखना है। तो जैसे पहला ब्रांड हम देखते हैं Lenovo। तो Lenovo brand में दो लैपटॉप सबसे अच्छा है ये बजट में, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये पहला मॉडल जो है Lenovo G5080 का मॉडल है, जो कि मॉडल नंबर 80E502Q318 है। ये 15.6 इंच के लैपटॉप है, जिसमें आपको i3 का प्रोसेसर मिलता है, 4GB RAM मिलता है, 1 टेराबाइट हार्ड डिस्क मिलता है और 2GB graphics मिलता है। तो ये 2 गीगाहर्ट्ज़ का Intel i3 processor है और ये 5th generation का है और इसके साथ आपको 2GB graphics मिलता है। जैसे आप अगर कोई वीडियो एडिटिंग वगैरह करते हैं या गेम, हाई एंड गेम खेलते हैं तो आपके लिए ये लैपटॉप सबसे अच्छा रहेगा। तो ये 15.6 इंच स्क्रीन के साथ आता है, तो आपको बड़ा स्क्रीन भी मिलेगा ये मल्टीमीडिया के लिए। और इसके साथ साथ इसका डिटेल्स मैं आपको दिखाता हूँ। और इसका जो मेन है वेट में 2.5 kg है, तो ये हैंडी के लिए आपको अच्छा रहेगा। और इसके साथ साथ आप इसको 16 GB तक आपका रैम इसमें बढ़ा सकते हैं। और ये जो आपको ग्राफिक्स मिल रहा है ये ATI Radeon का ग्राफिक्स आपको मिलता है। और बाकी जैसे सभी लैपटॉप वगैरह में आज के टाइम में रहता है, ऑडियो आउटपुट 2 रहता है, HDMI port रहता है, USB 3 भी रहता है और USB 2 भी रहता है।
तो ये लैपटॉप उन लोगों के लिए अच्छा रहेगा जिनको मल्टीमीडिया में ज़्यादा काम करते हैं, वीडियो एडिटिंग हुआ, गेम हुआ, तो उन लोगों के लिए ये लैपटॉप अच्छा रहेगा। अभी सेकंड हम Lenovo का देखेंगे और एक मॉडल जो कि Lenovo G5080 80E502Q81H है। ये लैपटॉप भी 15.6 इंच का स्क्रीन के साथ आता है और ये इसमें भी Intel i3 का प्रोसेसर है, 4GB RAM है, 1 TB hard disk है और इसमें इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है। और ये भी 5th generation का लैपटॉप है। और इसमें ये दोनों में डिफरेंस ये है कि इसमें ग्राफिक्स इंटीग्रेटेड है और उसमें 2 GB का ATI Radeon का ग्राफिक्स है। तो अगर मल्टीमीडिया वगैरह में आप काम करेंगे तो दोनों में थोड़ा सा फ़र्क रहेगा और बाकी अप्रोक्सीमेट सब सेम है। इसका कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से वेट भी सेम है, तो ये दोनों में वही डिफरेंस रहेगा। और ये मॉडल में जैसे यहाँ पे कुछ दिया गया है, उसका स्टोरेज वगैरह 1 टेराबाइट है और इसका कीबोर्ड कुछ आपको ऐसे मिलेगा। और इसमें जो वेब कैम दिया गया है वो 720p का वेब कैम है। तो ये अप्रोक्सीमेट दोनों का सेम रहेगा, बस ग्राफिक्स में ही दोनों में थोड़ा फ़र्क रहेगा। और अभी हम जाते हैं डेल में, तो डेल का ये एक मॉडल है जो कि डेल इंस्पिरन 3558 नोटबुक है। वो भी 5th generation Intel i3 processor के साथ आता है। इसमें भी आपको 4 GB RAM मिल जाता है और 15.6 इंच का स्क्रीन है। और इसमें उबुंटू जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो आपको मिल रहा है, जो कि एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। आप चाहे तो उसको डाउनलोड करके भी इंस्टॉल कर सकते हैं, मगर आपको ये प्री इंस्टॉल इसमें मिलेगा। इसका भी क्लॉक स्पीड जो है वो 2 मेगाहर्ट्ज़ का है और इसमें DDR3L RAM है और बाकी सभी कॉन्फ़िगरेशन अप्रोक्सीमेट सेम है। इसमें भी आपको जो वेब कैम है वो HD 720p का आता है। और इसका जो वेट है ये बहुत ही ज़्यादा वेट है, ये 4 किलो का है, जो कि लगभग हैंडी नहीं है, क्योंकि आप इतना वेट का लैपटॉप बैग में भी लेके घूमोगे तो भी आपको बहुत वेट लगेगा, या किधर भी कभी कभार बेड में भी अगर उसको लेके कुछ काम कर रहे हैं तो भी आपको बहुत ज़्यादा वेट ये लगेगा। और इसमें आपको इंटेल का HD graphics मिल रहा है जो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है और बाकी सभी लगभग सेम है जैसे मैं आपको Lenovo का दिखाया था, मगर इसका वेट बहुत ज़्यादा है। तो अभी और एक मॉडल देखते हैं डेल का, जो कि डेल इंस्पिरन 15559 है। ये भी आपको 15.6 इंच स्क्रीन के साथ आता है, मगर ये 6th generation का i3 processor है। बाकी जितना भी हम देखे थे वो 5th generation का था। और इसमें 4 GB RAM मिल रहा है आपको, 1 टेराबाइट हार्ड डिस्क मिल रहा है और इसमें भी इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है। इसका वेट भी 3.3 kg है, जो कि बहुत ही ज़्यादा वेट है लैपटॉप के हिसाब से। और बाकी कॉन्फ़िगरेशन देखें तो इसका लगभग सेम है, मगर इसमें आपको जो मैक्सिमम मेमोरी सपोर्ट है वो 8 GB तक है। जैसे Lenovo वगैरह में हम देखे थे उसमें 16 GB तक है। इन फ्यूचर आप रैम को बढ़ा सकते हैं, मगर इसमें 8 GB तक मैक्सिमम बढ़ा सकते हैं आप। और इसका प्राइस अमेजन के हिसाब से 29,990 रुपया है। तो अभी हम लास्ट में HP का मॉडल देखेंगे। जैसे ये HP का एक है, HP 15BE011TU model है, जो कि 15.6 इंच का स्क्रीन है और ये इंटेल i3 6th generation का प्रोसेसर है। और इसमें 4 GB RAM मिलता है और इसमें 1 टेराबाइट का हार्ड डिस्क मिलता है। और इसमें आपको ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना पड़ेगा जो कि डॉस आता है, और इसके ऊपर आपको आपका जो भी विंडोज़ है उसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। और इसका वेट कुछ 3 kg है और इसमें आपको 1 टेराबाइट का हार्ड डिस्क मिल जाता है। और बाकी लगभग सभी कॉन्फ़िगरेशन जो है वो सेम आता है। तो अभी ये डेल और HP को हम साइड कर देते हैं। अभी हम Lenovo में जाते हैं, जो कि सबसे आपके लिए बेस्ट रहेगा Lenovo का ये मॉडल जो मैं पहले आपको दिखाया था। ये मॉडल का प्राइस कुछ 29,379 है, जिसमें आपको ग्राफिक्स भी मिल जाता है और एक्सपेंडेबल रैम भी आप फ्यूचर में 16 GB तक कर सकते हैं। और इसमें वेट भी ज़्यादा नहीं है, 2.5 kg तक है, जो कि मैनेज आप कर सकते हैं इसमें, जैसे फ्यूचर में 16 GB तक कर सकते हैं। और इसमें वेट भी ज़्यादा नहीं है, 2.5 kg तक है, जो कि मैनेज आप कर सकते हैं इसमें। अगर हाई प्राइस में हम जाएंगे तो लैपटॉप ज़्यादा स्लिम हो जाएगा और उसका वेट कम हो जाएगा, मगर ये रेंज में अप्रोक्सीमेट आपको 2 से 2.5 किलो तक आपका लैपटॉप का वेट रहेगा। तो अगर आपको ये रेंज में लैपटॉप लेना है तो ये मॉडल सबसे आपके लिए परफेक्ट रहेगा। तो ये सभी लैपटॉप का डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दिया हूँ, आप चाहे तो जाके अमेजन में ये चेक कर सकते हैं।
आज का ये वीडियो आपको कैसे लगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल का होम पेज में जाइए, वहां पे जाके मेरा चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, या ये वीडियो का एंड में लेफ्ट साइड कॉर्नर में मेरा चैनल का लोगो आता है, वहां पे भी क्लिक करके आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं इस तरह आपके लिए रोज नया नया वीडियो लाते रहूंगा। तब तक मेरा चैनल देखते रहिए sahoo techno guide. आपका दिन शुभ हो।